प्रवासी मजदूरों को लाने का कारिक्रम जोर शोर से चल रहा है इसी के तहट आज 1175 मजदूर को लेकर विशेश ट्रेन घनबाद पहुँची जहां उपायुक्तम इतकुमार ने सभी को फूल दे कर सम्मानित किया सभी की स्क्रीनिंग टेस्ट की गई एवम गॉल्फ ग्राउंड धनबाद से सम्मान रत के दोड़ा सभी को विबिन जिलों में पहुँचाया गया सभी मजदूरों ने मुख्यो मंतरी के इस पहल का स्वागत किया और उन्हें धन्यबाद दिया बताते चला है कि मुख्यो मंतरी हेमन सोरेन या गोशना की है कि यदि कोई प्रवासी फसे हैं तो जरूत पढ़ने पर उसको लाने के लिए हवाई मार का विप्रयोग किया जाए जिससे कि सभी चात्र मर्दूर नागरिक अपने परिजनों के पास पहुँच सके दनबाद से मनीश कोमाल जाकी रिपोर्ट पहले के पहले किसी को पैसा मत देना तर दस मिनट बाद हमको फुण करके बोलाकि पूछ के देखने के बार बोला कि 15 पैशा ले लिये मैं जबौ साले कोई परसाल ले बेडमें कि बहूत ही खुबश्यान। हम लोग कोई परिशाने ना पानी की ना खाने की, अभी भी बैलंस पानी है, खाना है. कहां जाएंगा अभी आप? हम लोग पाकुड जिला जाएंगे. नाम बता देजे अपना. मेरा मुहमद साहजमाल. चलिए, बहुत बहुत धनेवाद. बहुत घुशकबरी है, यह हमारा मननी मुखमत्री जो है, हम लोग के लिए बहुत कुछ किया. बहुत अच्छा काम किया. हम लोग बहुत अच्छा काम किया.